पंचायत वासियो अस्सलाम अलेकुम हमारे पंचायत में चुनाओ का मंच सच चुका है चारो तरफ उत्सव का माहौल है आप लोगों का उत्साह, सजक्ता और सहभागिता देख मुझे बड़ी खुशी हो रही है आपका यही उत्साह और सजक्ता ही चुनाओ को निस्पक्ष और काम्याब बनाती है मैं अपनी बात शुरू करने से पहले सभी उम्मिद्वारों को सुबकामनाय देता हूँ वह चुनाओ जीते और सच्चे मन से समाज की सेवा का बीरा उठाए इस चुनाओ के मौके पर मैं आप मद्दाताओं को आपकी ताकत बताना चाहता हूँ और यह भी बताना चाहता हूँ कि आप अपने उम्मिद्वार का चुनाओ कैसे करें सविधान ने हमें एक जन एक मत्ध यानि वन परसन वन वोट का अधिकार दिया इसका मतलब यह है कि वोट करना आपका व्यक्तिकत अधिकार है इसलिए आप अपने उम्मिद्वार को चुनने का माबड़न आप अपने अनुसार तै करें अपने समझ बूज, अपने विचार और तजुरुबे का परयोग करें ना कि कि किसी व्यक्ति, समाज, जातपात या धनलोब से परभाविद होकर वर्तमान में देश के महोल से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस परकार हमने अपने राजनेता का चुनाओं धर्म के अधार पर किया तो हमें अपने धर्म के परतिक का टरता और समपरदाइकता का महोल तो मिल गया लेकिन रोजगाड, सिक्छा, सुवास्थ और आत्मश्रक्षा जैसी मूल सुईधाओं से गवंचित हो गएं अब हम उस कागार पर पहुँच गए हैं कि हमारे देश की सभी पार्टी समपरदाइक हो गई यह चुनाओं हम मद्दाताओं के लिए अवसर है, मौका है कि हम अपनी पिछली कल्तियों को सुधारे, सही करे हम सब को अपनी उम्मीदवार का चुनाओं करने से पहले सही मुद्दो का चुनाओं करना होगा हमें निस्पक्ष होना होगा, सजग होना होगा, खुद के परती इमानदार होना होगा क्योंकि लोकतंद्र का मूल भावना है, इमानदार और निस्पक्ष मत दाता ही